जब आप English सीख रहे हो तो आप अपने देश के साथ में बिल्कुल गद्दारी नहीं कर रहे हो, ऐसी कोई बात नहीं है। हमने देखा कि बच्चों को English तो आ गई, English का पेपर भी उन्होंने क्लियर कर लिया, लेकिन रिटन English था। जब कम्युनिकेशन की बात हो गई, जब लोगों से कनेक्ट करने की बात हो गई, तो वहां पे वो फिर भी लड़खड़ा रहे थे। क्यों? और इस पूरे English सीखने के प्रोसेस में आपको दो तरह के लोगों से खास परहेज करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये दो तरह के लोग आपको जीवन में कभी कुछ नहीं करने देंगे। कुछ भी करो, ये हमेशा आपका मजाक उड़ाएंगे। पहले तो वो है, हेलो, नमस्ते, राम राम एंड जय हिंद एवरीवन। मेरा नाम है Suman Sharma और SERENE PAATHSHALA पर आपने मेरी बहुत सारी क्लासेस ली होगी जहाँ पे हम English के बहुत सारे टॉपिक्स सीखते हैं। आज हम कोई टॉपिक नहीं करने वाले हैं। आज हम लोग ये देखेंगे कि हम English क्यों सीखना चाहते हैं, the why of English and the how of English. कौन सा English? एक तो होता है जहां पे आप सिलेबस कवर करते हैं, जो हम कॉम्पिटिटिव स्टूडेंट्स को, कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी करने वाले, गवर्नमेंट सरकारी जो एग्जाम्स होते हैं उसकी तैयारी करने वाले बच्चों को सिखाते हैं। दूसरा एक है English जो स्पोकन English है, जो प्रैक्टिस मांगता है, जो कोई सिलेबस से सीमित नहीं है, राइट? अब मुझे ये मोटिवेशन कहाँ से आई कि मैं बच्चों को कॉम्पिटिटिव English के साथ साथ स्पोकन English भी सिखाऊं? मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स सिलेक्ट हुए, बहुत सारे स्टूडेंट्स सिलेक्ट होने के बाद जब वो अपने अपने पोस्ट पर ज्वाइनिंग में अलग-अलग स्टेट्स पर जाते हैं, हमने देखा कि बच्चों को English तो आ गई, English का पेपर भी उन्होंने क्लियर कर लिया, लेकिन रिटन English था। जब कम्युनिकेशन की बात हो गई, जब लोगों से कनेक्ट करने की बात हो गई, तो वहां पे वो फिर भी लड़खड़ा रहे थे। क्यों? रीजन मैं आपको बताती हूँ। उनको Hindi नहीं आती और आपको उनकी भाषा नहीं आती। अब यहाँ पे जो कॉमन कनेक्टिंग लिंक होता है वो है English. और English बोलना, अब उनसे जाके आप नाउन्स प्रोनाउंस की डिस्कशन तो नहीं करोगे ना, आपको उनसे english में बात करना है। अब स्पोकन English यानी कि English बोलना, क्यों English बोलना है? बहुत सारे बच्चे ये भी पूछते हैं, कमेंट्स बहुत सारे आते हैं हमारे पास कि मैम English बोलना सीखना क्यों जरूरी है, क्या हमने क्वालिफाई कर लिया, क्या Hindi इनफ नहीं है? English सीखना इसलिए जरूरी है क्योंकि आज के टाइम पर इन द ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी जब आप इंटरनेट यूज कर रहे हैं, जब आप इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर ऐसे माध्यम, ऐसे बहुत सारे सोशल मीडियम्स के जरिए आप इंटरनेशनल ऑडियंस से कनेक्ट हो रहे हैं, या मान लीजिए कि आप नॉर्थ के स्टूडेंट हैं, आप यूपी के स्टूडेंट हैं, बिहार के स्टूडेंट हैं, राजस्थान या हरियाणा के स्टूडेंट हैं और आपकी पोस्टिंग हो जाती है नॉर्थ ईस्ट में, भारत के नॉर्थ ईस्ट में, वहां पर English बोली जाती है, Hindi ज्यादा लोगों को नहीं पता। भारत में ही अगर आप सदर्न स्टेट्स में आपकी पोस्टिंग आती है, आप वहां पे जाते हैं, वहां पे भी आपको English में बोलने की जरूरत होती है क्योंकि वहां पे Hindi बहुत ज्यादा लोगों को नहीं पता। और सीधी बात है कि वहां के राज्य की भाषा आपको भी नहीं पता। तो जो कनेक्टिंग लैंग्वेज होता है वो है English, और यही चीज इंटरनेशनली भी एप्लीकेबल होगा। अगर आप किसी फॉरेन स्टूडेंट से बात कर रहे हैं, अगर आप किसी फॉरेन कंपनी के एम्प्लॉय से बात कर रहे हैं, अगर आप किसी फॉरेन कंपनी के हेड से बात कर रहे हैं, कहीं आप आईएएस ऑफिसर हैं तो ऑब्वियसली अगर वहां पे कोई कंपनी का हेड आता है, वो यूजुअली फॉरेनर्स होते हैं, आपको किस भाषा में बात करना है? आपको English में ही बात करना पड़ता है। हम अब वहां पे बैठ के उसको अपनी मातृभाषा तो नहीं सिखा सकते। वहां पे पर्पस ये है कि आप अपने ऑडियंस के साथ में कनेक्ट हो, आप अपने क्लाइंट के साथ में कनेक्ट हो, इजंट it? तो इसीलिए हमें English सीखना है। कंटेंट जो होता है, हम देखिए जब इंजीनियरिंग सीखते हैं, हमें पता है कि भाई मुझे इंजीनियर बनना है, तो आप चार साल जाके इंजीनियरिंग सीख के आते हैं। वहां तो आप नहीं सोचते मैं इंजीनियरिंग क्यों करूं, मैं डॉक्टर की पढ़ाई क्यों पढ़ाई पूरी क्यों करूं, राइट? तो उसी तरह से मुझे लगता है कि आपको English के लिए भी ये क्वेश्चन नहीं पूछना चाहिए। आपको English एक ईगो वाला मैटर नहीं होना चाहिए, आपके लिए English एक स्किल डेवलपमेंट होना चाहिए। हमें अपना अप्रोच सही करने की जरूरत है कि हम English क्यों सीखें, क्योंकि हम अपने आप को और सशक्त बना रहे हैं। रिमेंबर स्टूडेंट्स, सब्जेक्ट नॉलेज आपको सशक्त बनाता है, सब्जेक्ट नॉलेज आपको एम्पावर करता है, subject knowledge empowers you, but the knowledge of communication and communication in a connecting language that is English puts you in a leading position. अगर आप English अच्छे से बोलना चाहते हैं, जानते हैं, बहुत सारे लोगों को अपने फील्ड के बारे में नॉलेज होगा, लेकिन अगर आपको अच्छा कम्युनिकेशन करने आता है तो आपको लीडिंग पोजीशन, नेतृत्व करने का पोजीशन बहुत इजीली मिल जाता है। आप खुद देखिए, आप किसी ग्रुप में बैठे हैं, समूह में बैठे हैं और वहां पे आपको कुछ एक्सप्रेस करना पड़ गया, कितनी बार आप हिचकिचा के उठे नहीं, जबकि आपको पता है बोलने वाले से बेहतर आप हैं। अगर इन सब सिचुएशंस में आप रह चुके हैं, इसका मतलब आपको सिर्फ एक स्किल डेवलप करने की जरूरत है और वो है spoken English, right? I hope अब मैंने थोड़ा बहुत आपका ये जो डाउट रहा होगा कि English क्यों सीखे, इसका आंसर ढूंढने में, इसका जवाब ढूंढने में मैंने आपकी मदद की होगी। अब अगर आप इस बात से संतुष्ट हैं, क्योंकि देखिए एटीट्यूड, हमारा जो नजरिया होता है, ये बहुत बड़ा रोल प्ले करता है कि हम अपने जीवन में क्या सीखते हैं या हम अपने जीवन में कैसे बनते हैं। अब एक बार जब आप पॉजिटिव हो जाते हैं, ठीक है कि हाँ हमें English सीखना है, जरूरी है, and just take it very simple कि मुझे एक स्किल और डेवलप करना है। आप इंजीनियरिंग के वक्त इंजीनियर बनते हैं, डॉक्टर बनना है आपको तो आप डॉक्टरी की पढ़ाई कुछ सालों तक करते हैं, है ना। सो बिल्कुल उसी तरह से आपको अपना पावर ऑफ एक्सप्रेशन डेवलप करना है, तो इसलिए आपने थोड़ा सा English bolna sikhe लिया, ठीक है। एंड यस, मैं और एक बात बता दूं, स्पोकन English, कुछ बच्चों को ये लगता है कि भाई हम स्पोकन English सीख लेंगे तो हम फर्राटेदार English कहीं पे भी जाके बोल सकते हैं। No, remember one thing, बोलने के लिए आपको एक लैंग्वेज पता होना चाहिए और दूसरा बोलने के लिए कुछ कंटेंट भी होना चाहिए। आप जिस भी लैंग्वेज में बोलने में सशक्त हैं, मुझे एक बात बताइए, अगर मैं आपको कहूं कि आइए और उस टॉपिक पर कुछ बोलिए, क्या आप बोल पाएंगे? नहीं बोल पाएंगे। क्यों? क्योंकि आपके पास कंटेंट ही नहीं है। सबसे पहले तो अपने कंटेंट पे काम करिए। कंटेंट कैसे आएगा? रीडिंग से। Read books, read good things, learn good things, be in good company. और उसके बाद जब आपकी एक विचारधारा डेवलप हो जाती है, फिर ज़रूरत होती है पावर ऑफ एक्सप्रेशन की, कि हमें एक्सप्रेस करना है, अपने आप को व्यक्त करना है। एक्सप्रेशन मतलब क्या? आपके दिमाग में जो भी है आप सामने वाला, सामने वाले तक अपनी बात पहुंचा पाए, राइट? फिर उसके बाद आ जाता है आपका स्पोकन English सीखना। क्यों? क्योंकि एज we know कि हम आजकल सोशल मीडिया के ज़माने में बहुत सारे इंटरनेशनल लोगों से जुड़ रहे हैं और हमारा जो कनेक्टिंग लैंग्वेज है वो तो English है ही, तो इसलिए हम क्या करेंगे, हम English सीखेंगे। अब कोई भी भाषा हो, आपकी मातृभाषा भी आप एक दो दिन में नहीं सीखे हैं, आपको कभी जोर देने की जरूरत नहीं पड़ी कि हम मातृभाषा सीखें सीखें सीखें, बस थोड़ा थोड़ा निरंतर प्रैक्टिस करते करते आज आप अपनी मातृभाषा बहुत अच्छे से बोल पाते हैं। बिल्कुल उसी तरह से आपको English बोलना है। अब आप बोलेंगे कि मैम आपकी सारी बात समझ तो आ रही है, ठीक तो है, लेकिन हमारे पास माहौल नहीं है, हम कैसे English बोले, हम हमारे आसपास के लोग English नहीं बोलते हैं, किसके साथ English बोले? क्योंकि मातृभाषा तो मम्मी पापा ताऊ ताई सब आसपास वाले बोल रहे थे तो हमने सीख लिया। तो वो माहौल आप लोगों को josh स्किल्स ऐप में मिलता है, क्योंकि आपके जैसे ही बहुत सारे ऐसे बच्चे जो English सीखना चाहते हैं वो वहां पे आके प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आप डेफिनेटली josh स्किल्स ऐप पर वो अपना माहौल बना के सीख सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। The only one thing is for learning spoken English, to improve your power of communication in, in English, you need practice. And the practice, we have a perfect platform for it. आप अपने आसपास माहौल बना सकते हैं, आप अपने जीवन की दिशा खुद निर्धारित कर सकते हैं, राइट? कैसे? क्योंकि आपके आसपास भी बहुत सारे लोग होंगे, आपके फ्रेंड्स होंगे, जैसे आपको माहौल नहीं मिल रहा है वैसे आपके साथियों को भी माहौल नहीं मिल रहा होगा। तो आप पहली बात तो अगर आपने डिसाइड कर लिया कि भाई हमें सीखना है, तो वो माहौल अपने आसपास बनाइए, दो चार ऐसे दोस्त बनाइए जिनके साथ में आप बात कर सके, निरंतर प्रैक्टिस कर सके। अब मैंने तो आपको बताया कि भाई हाँ, मैं बच्चों को गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए English सिखाती थी और वहाँ से जब मुझे लगा, मुझे जो मोटिवेशन जहाँ से English सिखाने के मिली वो ऐसे कि बच्चे अपने आप को अभी भी एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं, सिलेक्ट हो गए हैं लेकिन अभी भी अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं। तो ये मेरा मोटिवेशन था कि मैंने आप लोगों को English बोलना सिखाना शुरू किया। अब आप मुझे बताएंगे कमेंट में कि आप English सीखना क्यों चाहते हैं, कौन सी ऐसी चीज़ है आपके लाइफ में जो आपको बिल्कुल क्लियरली बता दी कि नहीं यार English तो सीखना है, ज़रूरी है हमारे लिए। कौन सी ऐसी चीज़ है जो आपको मोटिवेट करती है कि आप अपने जीवन में कुछ बने, आप English सीखें, वो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा एंड English में कमेंट करिएगा, क्योंकि यही है हमारा पाथ टू चेंज। जो चीज़ हम बनना चाहते हैं वो हमारे रोज़मर्रा के जीवन में देखना चा-, दिखना चाहिए। जो भी बदलाव हम अपने लाइफ में लाना चाहते हैं वो एफर्ट आपके डेली लाइफ में, डेली एक्टिविटीज में दिखना चाहिए।
और इस पूरे English सीखने के प्रोसेस में आपको दो तरह के लोगों से खास परहेज करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये दो तरह के लोग आपको जीवन में कभी कुछ नहीं करने देंगे। कुछ भी करो, ये हमेशा आपका मजाक उड़ाएंगे। पहले तो वो है जो आप English सीखने की कोशिश करेंगे, English बोलेंगे तो आपको बोलेंगे आया बड़ा अंग्रेज बन रहा है, आपको ऐसे ट्रीट करेंगे जैसे कि आप अपने देश के साथ गद्दारी कर रहे हो। और दूसरे वो लोग हैं जो आप English नहीं बोल पाओगे तो आपको ऐसे ट्रीट करेंगे जैसे आप निकम्मे हो, आप अपने जीवन में कुछ नहीं कर सकते। तो ऐसे लोगों की हमें परवाह नहीं करनी है। आप अपना English बोलने का जर्नी शुरू करिए, आप सीखना शुरू करें। शुरुआत में तो हर कोई लड़खड़ाता है, हर कोई गिरता है, बिल्कुल उसी तरह से आप भी गलतियां करेंगे, लेकिन गलतियां करते करते ही आप सीखेंगे। And don't take it as a burden कि हाँ भाई हमें सीखना ही सीखना है। नहीं, आप English बिना सीखे भी अपने लाइफ में बहुत कुछ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ऐसा कुछ अपने लाइफ में कर रहे हैं जहां पब्लिक डीलिंग है, जहां पब्लिक इंटरैक्शन है, जहां पब्लिक रिलेशंस है, वहां पे आपको पावर ऑफ कम्युनिकेशन डेवलप करना हमेशा लीडिंग पोजीशन पर रखेगा, हमेशा आपको बाकियों से अलग बना देगा। तो ऐसे लोगों के साथ हमें क्या करना है? हमें बस इन्हें इग्नोर करना है। क्यों? क्योंकि जब आप English सीख रहे हो तो आप अपने देश के साथ में बिल्कुल गद्दारी नहीं कर रहे हो, ऐसी कोई बात नहीं है, आप कोई अंग्रेज बनने की कोशिश नहीं कर रहे हो, आप सिर्फ अपना एक स्किल सेट, अपने कौशल्य को इंक्रीज कर रहे हो आप, है ना। आप अपने आप को बाकियों से अलग बना रहे हो, आप अपने आप को लीडिंग पोजीशन में आने के लिए सशक्त बना रहे हो। और दूसरे लोग जो आपका मजाक उड़ाते हैं उनको भी इग्नोर ही करना है। क्यों? क्योंकि वो मजाक ही उड़ाते रह जाएंगे, वहीं रह जाएंगे। अगर वो आपका जर्नी कवर करते तो वो आपका मजाक नहीं उड़ाते, वो समझते कि भाई ये तो पड़ाव आता ही है English सीखने के दौरान, है ना। तो हमें क्या करना है? हमें ऐसे लोगों को इग्नोर करना है और English सीखते रहना है, अपने आप को सशक्त बनाना है। Remember, subject knowledge empowers you, but power of expression puts you in a leading position. Subject knowledge आपको सशक्त बनाएगा, एम्पावर करेगा, लेकिन पावर ऑफ एक्सप्रेशन आपको लीडिंग पोजीशन पे लाएगा। और याद रखना, सबसे ज्यादा हम किस, हमारा फोकस किस पर रहता है? लीडर पर, इजंट इट? लोग लीडर का इंतजार करते हैं कि ये कुछ बोले और हम वो चीज करेंगे। अगर उस पोजीशन पर जाने की आपकी मंशा है तो आपको अपना पावर ऑफ एक्सप्रेशन भी सीखना चाहिए। और ऑफ कोर्स, जैसा कि मैंने आपको बताया था, पावर ऑफ एक्सप्रेशन तब आएगा जब आपके पास कंटेंट होगा। So work on your content as well as your power of expression.
पता है, हम जब भी भारत को आगे ले जाने की बात करते हैं, जब भी ये कहते हैं कि 2030 तक भारत एक सुपर पावर बन जाएगा, क्योंकि हमारे पास बहुत यंग पॉपुलेशन है, हम बहुत मेहनती हैं और पता नहीं क्या-क्या। पर क्या हम सच में ये सोचते हैं कि क्या सच में भारत उस राह पर है? क्या सच में भारत की युवा इस टाइम पे ये सोच रही है, इतने बड़े सपने ले रही है कि 2030 तक भारत को सुपर पावर बनाने में वो कंट्रीब्यूट कर सके? दोस्तों, आपको पता है 90% से ज़्यादा इंडियंस जो हैं वो 12,000 से भी कम की सैलरी अर्न कर रहे हैं। कभी-कभी सोच के नामुमकिन सा लगता होगा, है ना? और शायद इसी बात का हमारे आसपास के भाई बंधु मजाक भी बनाते होंगे। पर एक बहुत अच्छी कहावत है, English में एक बहुत अच्छी कहावत है कि for every stone thrown at you it's your duty to transform it into a milestone. किसी भी देश को महान बनाते हैं उसके लोग, और उन लोगों को महान बनाती हैं दो चीज़ें। पहली, वो जज्बा, वो जुनून, वो जोश अपने देश को आगे ले जाने का, और दूसरी ज्ञान, स्किल्स और नॉलेज की ताकत। हम सभी josh talks के परिवार के मेंबर्स हैं और रेगुलरली अपने ही जैसे रोल मॉडल्स, भारत के असली हीरो हीरोइंस की कहानियाँ josh talks के यूट्यूब चैनल पे सुन के खुद को जोश से भर रहे हैं। पर अब सिर्फ जोश से काम नहीं चलेगा, अब हम सबको मिलके वो पहला कदम लेना होगा, वो पहला कदम लेना होगा भारत को सुपर पावर बनाने के लिए, जिसके लिए हमें सही नॉलेज और स्किल्स देने के लिए आया है JoshSkillsApp. हमारे जोश कम्युनिटी के मेंबर्स द्वारा ही बनाए गए JoshSkillsApp पर अपने सालों की कहानियाँ, एक्सपीरियंस और एक्सपर्टीज़ के थ्रू हमें वो स्किल्स सिखाए हैं जिससे हम 2030 तक मिलके भारत को महान देश बना सकते हैं। आज ही पिन कमेंट में दिए हुए लिंक पे जाएं, JoshSkillsApp को डाउनलोड करें और ले वो पहला कदम खुद को और देश को आगे बढ़ाने के लिए।